रिसेंटली जब G20 की बहुत सारी मीटिंग्स हो रही थी, उन्हीं में एक इनिशिएटिव निकल कर आया जिसका नाम है G20 टेक स्प्रिंट 2023। ये इनिशिएटिव था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और बैंक फॉर सेटलमेंट BIS का जो इनोवेशन हब है, इनका ये जॉइंट इनिशिएटिव था। इसके अंदर इन्होंने स्पेसिफिकली बात की Cross-Border Payment की। G20 के सारे मेंबर्स ने इस चीज पर माना कि हमें Cross-Border Payments को बढ़ाने की जरूरत है। इवन इंडिया ने तो अपना जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम है वो एक्सपैंड करने की बात कही। यूनाइटेड किंगडम में हम इसे एक्सपैंड करेंगे ऐसा इंडिया ने कह दिया। सवाल है कि Cross-Border Payment एग्जैक्टली होता क्या है। जब भी हमारे यहां से कोई इंडिविजुअल, कोई बिजनेसमैन या फिर कोई बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दूसरे देश के किसी इंडिविजुअल, बिजनेस या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कोई भी ट्रांजैक्शन करती है, तो ऐसे ट्रांजैक्शन को हम Cross-Border Payment कह सकते हैं। अगर आज के टाइम पे इसकी मार्केट वैल्यू देखी जाए, कितना ट्रांजैक्शन एक्चुअल में होता है क्रॉस बॉर्डर पर, तो वो हमें दिखेगा 190 ट्रिलियन डॉलर्स 2023 में, और माना जा रहा है बाय 2030 it will be somewhere around 290 trillion. तो ये बहुत ही बड़ी अमाउंट है, ऐसा हम कह सकते हैं। अगर मुझे बात करनी है कि किस किस तरीके से ये ट्रांजैक्शंस होते हैं, Cross-Border Payment जब हम कह रहे हैं, अलग-अलग टाइप से होते हैं। एक जो यूजुअली हमें पता है उसे हम कहते हैं इंटरनेशनल वायर ट्रांसफर्स। आपने सुना होगा कि रशिया को एक बार स्विफ्ट वाली पेमेंट सिस्टम से बाहर निकाल दिया। जो भी ट्रांजैक्शंस इंटरनेशनली हो रहे हैं, जो भी जैसे आप कहीं से तेल खरीदते हो, वो लोग हमसे कुछ और खरीदते हैं, तो वहां जो ट्रांजैक्शन बैंक के जिस मीडियम से हो रहा है उसमें जो मैसेजिंग सिस्टम यूज की जाती है दैट इज स्विफ्ट, और ये जो हो रहा है इसे हम इंटरनेशनल वायर ट्रांसफर कहते हैं। दूसरा है, आप लोग वॉलेट्स यूज करते हो, डिजिटल वॉलेट्स, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, इस तरीके के। ये डिजिटल वॉलेट्स भी हम कह सकते हैं कि इसका यूज करके आप इस देश से किसी और देश में ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। तीसरा है इंटरनेशनल मनी ऑर्डर्स। हम पहले बहुत साल पहले मनी ऑर्डर्स भेजा करते थे, तो पोस्ट बैंक जो हमारा पोस्ट था, इंडिया पोस्ट, वहां से हम मनी ऑर्डर भी भेजा कर, भेजा सक, भेज सकते थे, भेज सकते थे। अब ऐसे टाइम पे आज हम क्या देख रहे हैं, इंटरनेशनल मनी ऑर्डर भी भेजा जा सकता है। जैसे कोई ईमेल भेजा जा रहा है, उसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक मीडियम्स का यूज करके आप भेज सकते हो पैसे। फिर है आपके क्रेडिट कार्ड्स, बहुत से लोग यूज करते हैं। क्रेडिट कार्ड्स में जो पेमेंट गेटवे है वो क्रेडिट कार्ड्स अपना प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वहां पर भी ट्रांजैक्शंस आप इंटरनेशनली कर सकते हैं। पांचवा है क्रिप्टो करेंसीज, जो सबसे ज्यादा न्यूज में रहता है, बिटकॉइन, इथीरियम, इस तरीके के क्रिप्टो करेंसीज भी डायरेक्टली आप यूज करके इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस या फिर Cross-Border Payment कर सकते हैं।
अब ये जो Cross-Border Payment हो रहे हैं, यहाँ एक तरीका तो ये है कि इंडिया की कोई बैंक दूसरे किसी बैंक के साथ ट्रांजैक्शन कर रही हो या फिर हम इंडिविजुअल्स ट्रांजैक्शन कर रहे हैं किसी और फॉरेनर के साथ, तो ऐसे टाइम पे अगर हमारे बीच में एक ही बैंक हो जो कि एक इंटरनेशनल बॉडी है, कोई इंटरनेशनल बैंक हो जो एज ए इंटरमीडिएरी काम करे, तो सारे ट्रांजैक्शन इससे हो सकते हैं। दूसरा तरीका होता है कि हमारा ऐसा डायरेक्ट ट्रांजैक्शन ना होके हम किसी और बैंक का यूज करें, यानी मैं अपने तरफ से जाऊंगा किसी एक बैंक के पास, उसे मैं कहूंगा करस्पॉन्डेंट बैंक, वो बैंक मेरी तरफ से ट्रांजैक्शन कर लेगा वहां पे, और दूसरे कंट्री में भी उस पर्सन का जिसे ट्रांजैक्शन करना है उसका अपना करस्पॉन्डेंट बैंक होगा, तो ये करस्पॉन्डेंट बैंक्स अपने साथ ट्रांजैक्शंस कर लेंगे। ये तरीका होता है आप Cross-Border Payment करने का। अब इसका फायदा क्या है भाई, क्यों, क्यों हम इतना पीछे पड़े हैं कि हमें Cross-Border Payments बढ़ाने हैं? पहली चीज, इससे होगा फाइनेंशियल इंक्लूजन। पूरे वर्ल्ड में जो भी ऐसी कम्युनिटीज हैं जो ठीक से आगे नहीं बढ़ पा रही है, अंडर सर्व्ड है, ऐसी कम्युनिटीज को मौका मिलता है कि आप इस फाइनेंशियल इंक्लूजन का हिस्सा बनो, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो वर्ल्ड वाइड हो रहे हैं उसका आप हिस्सा बने। दूसरा है, जिन लोगों का बिजनेस है और वो चाहते हैं कि अपना बिजनेस एक्सपैंड करें, तो भैया अगर बाकी देशों के साथ आपको ट्रांजैक्शन करने में आसानी होगी तो बड़ी आसानी से आप अपना बिजनेस भी एक्सपैंड करोगे। एंड इवन अगर आप ठीक से देखें, जो ग्लोबलाइजेशन का फिनोमेना हम देखते हैं, it is based on the economic transactions that happen throughout the world. तो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन होगा तभी ग्लोबलाइजेशन होगा। और साथ-साथ कोई बिजनेस के हिसाब से अगर आप देखेंगे, वो बिजनेसमैन अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर सकता है। उसका कस्टमर बेस अभी तक सिर्फ इंडिया तक लिमिटेड था, अब वो जब Cross-Border Payment कर सकता है तो उसके पास रशिया के भी कस्टमर्स हैं, उसके पास अमेरिका के भी कस्टमर्स हैं, तो कस्टमर बेस बढ़ेगा। उसको जो मटेरियल का सप्लाई होना था, जो भी उसे इंग्रेडिएंट्स लगते थे, रॉ मटेरियल्स लगते थे, अब वो यूक्रेन से कुछ लेके आएगा, कुछ जापान से लेके आएगा, कुछ चाइना से लेकर आएगा, तो वो बेस जो है मटेरियल का सप्लाई बेस बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट अलग-अलग जगह से आएंगी। इन्वेस्टमेंट आप देखते हो यूएसए से कई सारी इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में आ रही है, तो इन्वेस्टमेंट आने के लिए भी तो Cross-Border Payment के लिए जरिया होना चाहिए। तो ये सारे फायदे हैं अगर आप Cross-Border Payment बढ़ाते हो तो। लेकिन जब फायदे दिखते हैं तो कुछ इश्यूज भी निकल कर आते हैं और उन्हें भी हमें देखना होगा। पहला इशू है रेगुलेशंस को लेकर। अब देखो, हर कंट्री अपनी तरफ से अपना एक अलग लॉ लेकर आता है, तो अलग-अलग कंट्री के अलग लेजिस्लेशंस है, अलग ही तरीके के रूल्स हैं। तो Cross-Border Payment करते टाइम सबसे मेजर इशू आ जाता है जो लीगल बैरियर खड़ा करता है। दूसरा है, हमने जैसे कहा था कि ट्रांजैक्शन करने के लिए अगर बीच में कोई एक बैंक हो, एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो बड़ी, दिक्कत ये है कि हमारे यहाँ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस उतने स्ट्रांग है नहीं।
और जो डेटा कलेक्ट करना है, यहाँ से ट्रांजैक्शन वहाँ करना है, डेटा का बहुत ज़्यादा यूज होगा यहाँ पर, तो डेटा को लेकर कोई स्टैंडर्डाइजेशन भी चाहिए कि हमें इंडिया की इंफॉर्मेशन समझ आ रही है लेकिन रशिया में पेमेंट भेजनी है, वहाँ की इंफॉर्मेशन समझ ही नहीं आ रही। स्टैंडर्डाइजेशन डेटा में होना जरूरी है। इस डेटा को प्रोसेस करने में भी इशू आते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ आज भी ठीक से रियल टाइम मॉनिटरिंग करने के लिए कोई खास इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं। तो डेटा को रियल टाइम पे आप अगर मॉनिटर नहीं कर पा रहे हो, एकदम 24/7 ठीक से नहीं देख पा रहे हो, तो इश्यूज निकल कर आते हैं। मेजर इशू निकलता है सिक्योरिटी रिस्क। साइबर इश्यूज हमने ब-, कई बार पढ़ा हुआ है कि कितने इश्यूज आते हैं। तो जब आप Cross-Border ट्रांजैक्शंस कर रहे हो, एक तो एनोनिमिटी रहती है, पता करना मुश्किल होता है कि किसने क्या ट्रांजैक्शन किया। इसी में डर बना रहता है टेरर फाइनेंसिंग का, कि जो पैसे यहाँ से भेज रहे हैं वो किसी और यूज रीजन के लिए यूज किए जाएँ। हो सकता है कि बहुत सारा अनऑर्गेनाइज क्राइम चल रहा हो, बहुत सारी मनी लॉन्ड्रिंग हो रही हो। तो ये रिस्क स्पेसिफिकली बने रहते हैं जब भी आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं। और लास्ट है आपका जो कॉस्ट है, जो भी आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हो, सेटलमेंट्स होती हैं। आपने पढ़ा होगा जब स्टॉक एक्सचेंज में कोई ट्रांजैक्शन हुआ तो उसे दो चार दिन लगते हैं सेटलमेंट होने में। तो क्योंकि हमारे यहाँ सेटलमेंट सिस्टम थोड़ी स्लो चलती है और वो सेटलमेंट वगैरह होने में बहुत डीले लग रहा है, तो साथ-साथ उसका कॉस्ट भी बढ़ जाता है। तो इंटरनेशनल पेमेंट को लेकर ये एक इशू हमेशा बना रहता है। अब ऐसा तो है नहीं कि इश्यूज है तो हम रुके रहेंगे, कुछ ना कुछ काम तो हम करेंगे। अभी जैसे बीआईएस और आरबीआई ने मिलकर कहा कि हम प्रमोट करेंगे Cross-Border payments, already India ने कुछ स्टेप्स लिए हैं, जैसे कि आरबीआई पेमेंट्स विजन 2025 अगर आप ठीक से देखें, उसमें बात कही है कि हम कुछ बायलैटरल अग्रीमेंट्स बाकी कंट्रीज के साथ करेंगे और साथ-साथ कुछ मल्टीलैटरल अग्रीमेंट्स करेंगे ताकि जो भी ऐसे पेमेंट्स करने हैं उसको हम प्रमोट कर सकें। दूसरा, इंडिया स्पेसिफिकली फोकस कर रहा है यूपीआई के ऊपर, जो एनपीसीआई ने हमारा यूपीआई बनाया है, अब उसे हम प्रमोट कर रहे हैं बाकी कंट्रीज में। आज के टाइम पर Singapore, UAE, Mauritius, Nepal and Bhutan, इतने कंट्रीज में हम अपना यूपीआई भेज चुके हैं, वहाँ पर भी वो एक्सेसिबल हो चुका है। साथ साथ आप ठीक से देखो, कई बार हम लोग प्रमोट भी करते हैं, बाहर से किसी भी देश से जब लोग आ रहे हैं, कोई ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है, कोई कनाडा से आ रहा है, जो भी फॉरेन नेशनल्स आ रहे हैं इंडिया में, वो जितने भी टाइम तक है हम उन्हें यूपीआई का एक्सेस दे देते हैं। तो बहुत बार आपने देखा होगा वीडियोस में कि यूपीआई से ट्रांजैक्शन करके देख रहे हैं ये लोग, तो वो हमने अलाउ किया। साथ साथ जो यूएई कंट्री है, यूएई के साथ इंडिया ने एक एमओयू साइन किया है जो स्पेसिफिकली बात करता है कि हम सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी का यूज करना शुरू करेंगे। अभी टेस्टिंग मोड पे है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, एक ऑनलाइन वर्चुअल करेंसी की बात हो रही है कि पूरा का पूरा कैशलेस ट्रांजैक्शन हो जाए। तो यूएई के साथ मिलकर हम इस पर भी काम कर रहे हैं। तो these are the steps India is taking.
But still in way forward we can say कि जो भी हमारे यहाँ एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है पेमेंट को लेकर, उसमें जो भी खामियां हैं उन्हें फिलहाल हमें इंप्रूव करने की जरूरत है। पहले तो ऑपरेटिंग आवर्स बढ़ाओ, रियल टाइम आप 24/7 सर्विसेज स्टार्ट करो, उसमें इंप्रूवमेंट लाओ। जो भी इंटरलिंकेज बनाने हैं अलग-अलग बैंक्स के बीच में, इंटरऑपरेबिलिटी बनानी है, उन चीजों पर पहले काम किया जाए। साथ-साथ क्योंकि सारे कंट्रीज का एक दूसरे के साथ सही से तालमेल बैठे, स्टैंडर्डाइजेशन बना रहे, उसके लिए कुछ ग्लोबल स्टैंडर्ड्स बनाए जाए स्पेसिफिकली मैसेजिंग को लेकर। जैसे स्विफ्ट वाली सिस्टम थी, इट्स अ मैसेजिंग सिस्टम जो बताता है कि किसका कितना ट्रांजैक्शन होना है, एक व्हाट्सएप टेक्स्ट की तरह वो मैसेज भेजता है। तो इंटरनेशनली कोई स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए कि ये मैसेजेस किस तरीके से किस फॉर्मेट में भेजे जाएंगे। साथ-साथ जो भी फिनटेक कंपनीज आप देखते हो, बहुत सारी फिनटेक कंपनीज आज के टाइम पे है, इनकी एक्सपर्टीज है, स्पेसिफिकली वो काम ही इस डोमेन में कर रहे हैं। तो अगर हम इनकी एक्सपर्टीज का यूज करें, इनके साथ कोलैबोरेट करें, तो हमारा ही फायदा है। और जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी हमने अभी यूएई के साथ बात चल रही है, क्यों ना हम इसका पोटेंशियल एक्सप्लोर करें कि हम बाकी कंट्रीज के साथ ओवरऑल इसी में ट्रांजैक्शन करें। दिस इज वेरी इजी और बहुत अच्छा रहेगा आगे जाकर। उसके बाद हम कर सकते हैं कि जो केवाईसी नॉर्म्स होते हैं, नो योर कस्टमर्स, इसके कंप्लायंस को इंश्योर करना होगा। अदरवाइज क्या होगा, प्रॉक्सी कस्टमर्स आ जाएंगे, मनी लॉन्ड्रिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो इस पर काम करना होगा। जो एएमएल है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग रूल्स, उसके ऊपर भी स्पेसिफिक कंप्लायंस हर कंट्री को इंश्योर करने की जरूरत है आज के टाइम पे। और साथ-साथ जो भी रिस्क बने हुए हैं, जैसे साइबर सिक्योरिटी इश्यूज वगैरह मैंने कहा, उन रिस्क को असेस करने की स्पेसिफिक एक रोबस्ट मैकेनिज्म हमें आज के टाइम पर डेवलप करनी होगी। तो यही सब है Cross-Border Payment के बारे में। फिर कोई अपडेट इसके रिलेटेड आता है तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।